Hello everyone, welcome back to the Ideal Expert channel. तो इस वीडियो में हम Register and Login Page को क्रिएट करने वाले हैं जो कि फायरबेस से कनेक्ट रहेगा। तो इसको क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको android studio में आ जाना है एंड न्यू प्रोजेक्ट पे आपको क्लिक कर देना है। तो मैं आ जाता हूँ एंड न्यू प्रोजेक्ट पे मैं क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे हम न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक्टिविटी सिलेक्ट करने के लिए ऑप्शन ओपन हो जाएगा। तो मैं यहाँ से एम्प्टी एक्टिविटी को सिलेक्ट कर देता हूँ एंड नेक्स्ट बटन पे मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ से आपको नेम दे देना है Login And Registration. ओके, तो हमने यहाँ पे नेम दे दिया है Login And Register. यहाँ से आप पैकेज नेम भी चेंज कर सकते हो, यहाँ से सेव लोकेशन भी आप चेंज कर सकते हो, बट आपको ध्यान में रखना है जो लैंग्वेज रहेगी वो यहाँ से आपको जावा ही सिलेक्ट करनी है। ओके, तो ये होने के बाद आपको फिनिश बटन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे हम फिनिश बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे शो हो रहा है ग्रेडल बिल्ड की प्रोसेस। तो ये ग्रेडल बिल्ड फिनिश नहीं होता तब तक हम वेट करते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड फिनिश हो चुका है। यहाँ पे शो हो रहा है scanning file to index and जितने भी फाइल थे हमारी लोड हो चुके हैं। तो अभी हमें क्या करना है, सबसे पहले स्प्लैश स्क्रीन क्रिएट करना है ऐप के लिए। तो स्प्लैश स्क्रीन क्रिएट करने के लिए आपको पैकेज नेम पे क्लिक करना होगा। तो मैं यहाँ पे आ जाता हूँ एंड यहाँ पे राइट क्लिक कर देता हूँ। जैसे आप इस पे राइट क्लिक करोगे यहाँ पे आपको न्यू क्रिएट करना होगा एंड यहाँ से आपको एक्टिविटी पे सिलेक्ट करना होगा। मैं यहाँ से एम्प्टी एक्टिविटी को सिलेक्ट कर देता हूँ। जैसे आप एम्प्टी एक्टिविटी पे क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे एक्टिविटी नेम एंटर करने के लिए आ चुका है। तो मैं यहाँ से स्प्लैश स्क्रीन नेम दे देता हूँ एक्टिविटी का, क्योंकि हमें स्प्लैश स्क्रीन क्रिएट करनी है एंड ये हमारी फर्स्ट एक्टिविटी रहेगी, इसलिए मैं लॉन्चर एक्टिविटी पे मैं क्लिक कर देता हूँ। ओके, एंड फिनिश बटन पे हम क्लिक कर देंगे। तो जैसे फिनिश बटन पे क्लिक करेंगे हम, अगेन यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा। तो हम ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक वेट करते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड फिनिश हो चुका है। अभी हमें क्या करना होगा, सबसे पहले डॉट एक्सएमएल फाइल में आना होगा। तो मैं यहाँ पे आ जाता हूँ एक्टिविटी स्प्लैश स्क्रीन। ओके, तो यहाँ पे हमने स्प्लैश की स्पेलिंग में थोड़ी मिस्टेक कर दी, आप करेक्ट कर सकते हो। मैं भी यहाँ पे स्प्लिट पे क्लिक कर देता हूँ। ओके, तो हम क्या करेंगे, एक इमेज व्यू यूज़ करेंगे एंड एक टेक्स्ट भी यूज़ करेंगे स्प्लैश स्क्रीन में। एंड हम जो एक कंस्ट्रेंट लेआउट है तो इसको हम चेंज करेंगे रिलेटिव लेआउट से। तो मैं चेंज कर देता हूँ रिलेटिव लेआउट। एंड यहाँ से आपको बैकग्राउंड भी सिलेक्ट करना होगा, तो मैं बैकग्राउंड सिलेक्ट कर देता हूँ। बैकग्राउंड आपको टाइप करना है खुद से, hash E C F zero F three. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बैकग्राउंड सिलेक्ट हो चुका है। यहाँ से एक आपको इमेज व्यू लेना है एंड एक टेक्स्ट व्यू लेना है। तो इसलिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे इमेज व्यू को सिलेक्ट करेंगे, इमेज व्यू। यहाँ से आपको विड्थ चूज करनी है वन थर्टी डी पी एंड हाइट भी आपको सिलेक्ट करनी है वन थर्टी डी पी। यहाँ से मैं बैकग्राउंड चूज़ कर देता हूँ। तो बैकग्राउंड आपको क्या सिलेक्ट करना होगा, मैं आपको लोगो दिखा देता हूँ सबसे पहले एक। ये जो लोगो है हमें इसी को यूज़ करना है, तो इसलिए मैं इसको कॉपी कर देता हूँ। मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जितने भी फाइल आपको शो हो रही है मैं आपको इसकी लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। तो आपको अभी android studio में आ जाना है, रिसोर्स पे क्लिक करना है, ड्रॉबल पे आना है एंड ये जो ड्रॉबल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पर आपको पेस्ट कर देना है एंड ओके बटन पे क्लिक कर देना है। ओके, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पेस्ट हो चुके हैं एंड यहाँ से मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ एट द रेट ड्रॉएबल लोगो के नेम से। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आ चुके हैं। इसको सेंटर में लेके आना है, इसलिए हम क्या करेंगे, सेंटर इन पेरेंट का यूज़ करेंगे एंड इसको ट्रू पास कर देंगे। तो जैसे हम इसको ट्रू पास कर देंगे तो ये सेंटर में आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं ये सेंटर में आ चुका है। ये तो अभी हमारा इमेज व्यू का कम्प्लीटली वर्क हो चुका है। अभी इसके नीचे एक टेक्स्ट भी यूज़ करना होगा, तो इसलिए हम क्या करेंगे, यहाँ से टेक्स्ट व्यू को सिलेक्ट करेंगे, text view width and height आपको दे देनी है, wrap content wrap content and text view के आईडी भी आपको डिक्लेयर कर देनी है, ID at the rate ID app name. Again आपको यहाँ से एंटर करना है एंड जो टेक्स्ट व्यू है ये यहाँ पे आना चाहिए, तो इस यहाँ पे आना चाहिए, इसलिए हम क्या यूज़ करेंगे, अलाइन पेरेंट बॉटम। तो मैं पेरेंट बॉटम यहाँ पे टाइप कर देता हूँ एंड इसको ट्रू कर देंगे, तो हमारा टेक्स्ट यहाँ पे आ जाएगा। तो मैं सबसे पहले आपको टेक्स्ट लेके दिखा देता हूँ। टेक्स्ट, टेक्स्ट हमें क्या यूज़ करना है, Login ऐप दे देते हैं हम। आप कोई भी जो भी आपका ऐप का नेम रहेगा वो यहाँ पे आप टाइप कर सकते हो टेक्स्ट में। तो मैं यहाँ पे अभी फिलहाल Login ऐप दे देता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे Login ऐप शो हो रहा है, जो कि हमने पेरेंट बॉटम यूज़ किए थे। तो अभी हमें क्या करना है, यहाँ पे सेंटर में लेके आना है। ये जो दिख रहा है आपको यहाँ पे सेंटर में लेके आना है, तो इसलिए आपको टाइप करना होगा सेंटर हॉरिजॉन्टल ट्रू। तो आप देख सकते हो सेंटर में आ चुका है। अभी आपको यहाँ से यहाँ तक लेके जाना है, इसलिए मार्जिन बॉटम हमें देना है वन फिफ्टी डी पी। तो मैं दे देता हूँ यहाँ से मार्जिन बॉटम 150 डी पी। इसके बाद आपको एंटर करना है एंड यहाँ से आपको एक कलर चूज करना होगा, टेक्स्ट कलर। तो टेक्स्ट कलर हम सबसे पहले वैल्यूज में चले जाते हैं एंड कलर डॉट एक्सएमएल में एक टेक्स्ट कलर क्रिएट कर लेते हैं। तो आपको क्या करना होगा, ऐसे कंट्रोल डी करना होगा। तो जैसे ही कंट्रोल डी करोगे तो डिक्टो यहाँ पे कॉपी हो जाएगा। तो मैं इसका नाम दे देता हूँ टेक्स्ट कलर, यानी यहाँ से आपको टेक्स्ट कलर, जो भी टेक्स्ट का कलर रहेगा वो आपको एंटर कर देना है। तो मैं टेक्स्ट कलर डाल देता हूँ हैश वन नाइन थ्री फाइव सिक्स सिक्स। तो आप देख सकते हैं ये जो कलर है यही हमारा टेक्स्ट का कलर रहेगा। तो मैं यहाँ पे आ जाता हूँ एक्टिविटी स्प्लैश स्क्रीन At the rate colour text colour यहाँ से हमने चूज कर लिया। तो आप देख सकते हो यहाँ पे अच्छे से शो हो रहा है, बट यहाँ पे काफ़ी स्मॉल में शो हो रहा है, तो इसलिए हम क्या करेंगे, इसका टेक्स्ट साइज थोड़ा इंक्रीज कर देते हैं 25 डीपी। अभी अच्छे से शो हो रहा है। एंड टेक्स्ट स्टाइल भी थोड़ा अच्छे से बोल्ड करने के लिए हम इसको थोड़ा बोल्ड यूज़ कर लेंगे। तो टेक्स्ट स्टाइल आपको यूज़ करना है बोल्ड। ओके, तो आप देख सकते हो यहाँ पे टेक्स्ट व्यू अभी अच्छे से शो हो रहा है। तो अभी हमारा इमेज व्यू का भी वर्क हो गया है एंड टेक्स्ट व्यू का भी वर्क हो चुका है। अभी हमें क्या करना होगा, इसका जावा फाइल क्रिएट करना होगा। तो मैं आ जाता हूँ स्प्लैश स्क्रीन डॉट जावा में एंड यहाँ से हम हैंडलर का यूज़ करेंगे, क्योंकि स्प्लैश स्क्रीन में हैंडलर का यूज़ करना होता है, तो इसलिए मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ न्यू हैंडलर एंड इसके बाद आपको डॉट दे देना है एंड पोस्ट डिले यहाँ पे टाइप कर देना है एंड यहाँ पे मेथड यूज़ करना है न्यू रनेबल। तो जैसे रनेबल पे क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे खुद ब खुद मेथड आ चुकी है। ओके, तो मैं यहाँ पे कॉमा पास कर देता हूँ एंड यहाँ से आपको मिली सेकेंड भी डिफाइन करनी है कि कितने मिली सेकेंड के लिए हमारी स्प्लैश स्क्रीन रन होगी। तो यहाँ पे मैंने मिली सेकेंड पास कर दिया एंड यहाँ पे एरर शो हो रहा है, इसलिए मैं इसको क्लोज कर देता हूँ सेमी कॉलम से। यहाँ पे आपको इंटेंट यूज़ करना होगा कि हमें स्प्लैश स्क्रीन से हमें किस एक्टिविटी में जाना है। तो मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ इंटेंट स्टार्ट एक्टिविटी। तो आपको यहाँ पे लिखना है स्टार्ट एक्टिविटी को मैं सिलेक्ट कर देता हूँ एंड यहाँ से आपको पास करना है न्यू इंटेंट। जिस एक्टिविटी में हो मीन्स आप गेट एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट भी यूज़ कर सकते हो, कॉमा जिस एक्टिविटी में हमें जाना है। तो हमें कौन सी एक्टिविटी में जाना है, Login के एक्टिविटी में, इसलिए हम क्या पास करेंगे Login डॉट क्लास। बट यहाँ पे एरर शो हो रहा है, तो एरर इसलिए शो हो रहा है क्योंकि हमने कोई भी Login के नेम से एक्टिविटी क्रिएट की है ही नहीं, तो इसलिए यहाँ पे एरर शो हो रहा है। मैं यहाँ पे सबसे पहले फिनिश कर देता हूँ मेथड इंप्लीमेंट। ओके, एंड ये जो Login नेम इसको कॉपी कर देता हूँ एंड हम आ जाते हैं पैकेज नेम की तरफ। यहाँ पे राइट न्यू एक्टिविटी पे सिलेक्ट करेंगे एम्प्टी एक्टिविटी एंड इसके बाद जो एक्टिविटी नेम है इसकी जगह हम Login जो हमने कॉपी किया था यहाँ पे पेस्ट कर देंगे एंड फिनिश बटन पे हम क्लिक करेंगे। तो सेम जैसे फिनिश पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा। तो अगेन हमें वेट करना होगा थोड़ा सा ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ग्रेडल बिल्ड फिनिश हो चुका है। तो अभी हम क्या करते हैं, स्प्लैश स्क्रीन डॉट जावा में चले जाते हैं। तो आप देख सकते हैं जो यहाँ पे Login एरर शो कर रहा था कम्प्लीटली रिजॉल्व हो चुका है। अभी मैं मोबाइल डिवाइस को कनेक्ट कर देता हूँ android studio के साथ एंड हम रन करके देखेंगे कि हमारा ऐप सक्सेसफुली रन होता है क्या नहीं रन होता है। हम स्प्लैश स्क्रीन को चेक करेंगे। तो चलिए मैं जल्दी से कनेक्ट कर देता हूँ।
तो आप यहाँ पे देख सकते हो मोबाइल डिवाइस को कनेक्ट कर दिया है Oppo R M X eight one one. Okay, तो अभी मैं रन ऐप पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे हम रन ऐप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो चुका है। तो अगेन हमको वेट करना होगा ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक। एंड जैसा ग्रेडल बिल्ड फिनिश हो जाएगा तो हमारे मोबाइल डिवाइस में भी ऐप लॉन्च हो जाएगा। तो हम वेट करते हैं तब तक। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैसेज आ चुका है Gradle build finish in one minute and यहाँ पे भी शो हो रहा है इंस्टॉलिंग प्रोसेस। आप देख सकते हो यहाँ पे लॉन्च सक्सीड का मैसेज आ चुका है एंड हमारे मोबाइल डिवाइस में भी अभी ऐप लॉन्च हो रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हो स्प्लैश स्क्रीन रन हो चुकी है, बट यहाँ पे ऊपर में टूल बार में Login and Register शो हो रहा है। तो इसको रिमूव करने के लिए आपको क्या करना होगा, थीम में आना होगा, थीम डॉट एक्सएमएल पे क्लिक करना होगा। या जो डार्क एक्शन बार शो हो रहा है आपको, तो इसकी जगह आपको क्या टाइप करना होगा, नो एक्शन बार। एंड ये जो सेकंड में दिखाई दे रहा है थीम डॉट एक्सएमएल, यहाँ पे भी आपको डार्क एक्शन बार की जगह नो एक्शन बार आपको राइट करना होगा। तो मैं यहाँ पे दे देता हूँ नो एक्शन बार। एंड यहाँ पे जो रन का सिंबल है वहाँ पे आपको अगेन क्लिक करना होगा। तो जैसे हम रन करेंगे अगेन आपको ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक वेट करना होगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड फिनिश हो चुका है एंड यहाँ पे इंस्टॉलिंग की प्रोसेस अभी स्टार्ट हो चुकी है। मीन्स थोड़ी देर में हमारे मोबाइल डिवाइस में ऐप लॉन्च हो जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे Login ऐप अच्छे से शो हो रहा है, स्प्लैश स्क्रीन भी, एंड ऊपर में टूल बार में भी login and registration page show नहीं हो रहा है। तो आई होप अभी हमारा कम्प्लीटली स्प्लैश स्क्रीन का वर्क हो चुका होगा। तो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि यहाँ पे Login एक्टिविटी कैसे क्रिएट करेंगे। तो जैसे ही स्प्लैश स्क्रीन रन हो जाएगा उसके बाद हमारी Login एक्टिविटी ओपन हो जाएगी। तो मिलते हैं अगले नए वीडियो में Login पेज के साथ। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।